नमस्कार आदाव आपका मेरी अपनी मेफिल में एक बार फिर स्वागत है इस तकबाल है जी हाँ वही मेफिल जिसमें मैं आजकल आपको सादत हसन मंटो के अफसाने सुना रहा हूँ आज मैं आपको सुना रहा हूँ उनका अफसाना अन्जाम बखेर आईए सुनते हैं अन्जाम बखेर बटवारे के बाद जब फिर कवारन फसादत बहुत तश्रुद अख्तियार कर गए और जगा जगा हिंदूओं और मुस्वर्बानों के खून से जमीन रंगी जाने लगी तो नसीम अक्तर जो दहली की नौखेस तवाइफ थी अपनी बूरी ही मां से कहा चलो मां यहां से चलें बूरी नाइका ने अपने पोपले मुह में पांदान से च्छा लिया के बारी बारी चुक्रे डालते वे उसे पूछा को जाएंगे बट बेड़ा पाकिस्तान यह कहकर वा अपने उस्ताद खान साहब अच्छन खासे मुखातिब हुई खान साहब आपका क्या ख्यार है यहां रहना आप फद्रे से खाली नहीं खान साहब ने रसीम अक्तर की हां में हां मिलाई तुम कहती हो मज़र बाई जी को मना लो तो सब चले रसीम अक्तर ने अपनी मा से बहतेरा कहा कि चलो अब यहां हिंदूओं का राच होगा कोई मुसल्मान बाकी नहीं छोड़ेंगे बुड़िया ने कहा तो क्या हुआ हमारा धंदा तो हिंदूओं की बदालाजी चलता है और तुम्हारे चाहने वाले भी सब के सब हिंदू है मुसल्मानों में क्या रख़ा है ऐसा ना कहो उनका मख़ब और हमारा मख़ब एक है काइद आजम सहाब ते इतनी मेंद से मुसल्मानों के लिए पाकिस्तान बनाया है हमें अब वहीं रहना चाहिए मांडो मिरासी ने अफिम के नशे में अपना सर हिलाया और गुनूद की भरी आवाज में का छोटी भाई अल्ला सलामत रखे तुमें क्या बात कही दूसरे मीरासी भी तैयार थे वो भी तैयार हो गए लेकिन बड़ी बाई दिल्ली छोड़ना नहीं चाहती थी बाला खाने पर उसी का हुक्म चलता था असलिए सब खामोश हो गए बड़ी भाई ने सेट गोबिन प्रकाशी कोटी पर आदमी भेज रहा और उसको बुला कर कहा मेरी बच्ची आजकल बहुत डरी हुई है पाकिस्तान जाना चाहती है बगर मैंने समझाया वहां क्या धरा है यहां आप ऐसे महरबान सेट लोग मौझूद हैं वहां जाके हम उपले थापेंगे आप एक करम कीजिए सेट बड़ी भाई की बातें सुन रहा था मगर उसका दिमाग कुछ और ही सोच रहा था एकदम चौंक कर उसने बड़ी भाई से पूछा क्या चाहती है हमारे कोटे के नीचे दो तीन बंदूक वाले सिपाहियों का पैरा खड़ा कर दीजिए ताके मेरी बच्ची का सहम दूर हो सेट गुमेंट प्रकाश ने कहा ये कोई मुश्किल काम नहीं मैं अभी जाकर सुपरिंटर्टन पुलिस से जाकर मिलता हूं शाम से पहले पहले सिपाही मौजूद होंगे नसीम जी माने सेट को बहुत दूआएं दी जब वो जाने लगा तो उसने कहा हम आज अपनी बाई नसीम अख्तर का मुजरा सुनने आएंगे बुडिया ने उटकर ताजीमन कहा हाई जम जम आईए आपका अपना घर है बच्ची को आप अपनी कनीज समझिए खाना यहीं खाईएगा नहीं मैं आजकल परहेजी खाना खा रहा हूँ यह कहकर वो अपनी तोन पर हाथ फिरता चला गया शांग को नसीम की माने चांदिया चांदिया भी बदलवाई गाउ तक्यों पर नहे गलाव चड़वाए ज्यादा रोशनी के बल्ब लगवाए सेट के लिए आला किसंदे सिगरेटों का डबा मंगवाने भीज़ए थोड़ी देर के बाद नौकर हवास बाखता कांपता वापस आ गया उसके मुझे एक बात नहीं निकलती थी आखर जब वो कुछ देर के बाद समला तो उसने बताया है के चौप में पांच-छे सिखों ने एक मुसल्मान खौँचा फरोश को किरपानों से उसकी आँखों के सामने टुकड़े टुकड़े कर डारा है जब उसने ये देखा तो सर पर पाउं रखकर भागा और यहां आखके दुन लिया मैसीम अख्तर यह सुनकर बेहोश हो गई बड़ी मुश्किलों से खान साब अच्छन खान उसे होश में लाए मगर वो बहुत देर तक लिड़ाल रही और खामोश खराबे देखती रही आखिर उसकी मा ने कहा खुन खराबे होते ही रहते क्या इससे पहले कतल नहीं होते थे तम दिलासा देने के बाद दसीम अख्तर संबल गई तो उसकी मा ने उसे बड़े दुलार और प्यार से कहा उठो बच्ची जाओ पेश्वास पहनो सेख आते ही होंगे नसीम ने बाद ले नाखासता पेश्वास पहनी सोला सिंगार किये अम मसनत पर बैड़ गई उसका जी भारी भारी था उसको ऐसा मालूम होता था कि उस मकतूल खौनचा फरोश का सारा खून उसकी दिल और दिमाग में जम गया है उसका दिल अबी तक धड़क रहाता वो चाहती थी के जर्बर्क पिश्वास की बजाए सादा शलवार का वीज पहन ले और अपनी माँ से हाथ जोड़कर बलकि उसके पाउं पकर कर कहे खुदा के लिए मेरी बात सुनो चलो भागो यहां से मेरा दिल गवाही देता है कि हम पर कोई न कोई आफ़त आने वाली है बुड़िया ने जुझला कर कहा हम पर क्यों आफ़त आने लगी हमने किसका क्या बिगाड़ा है नसीम ने बड़ी संजिल्गी से जवाब दिया उस घरीम ख़ांचा फरोच ने किसी का क्या बिगाड़ा Chad जो जालिमों ने उसके टुक्डे टुक्डे कर डाले बिगाड़ने वाले उल्ट बच जाते हैं मारे जाते ैं जिन्होंने किसी का कुछ बिगाड़ा रही होता तुमारा दिमाग खराब हो गया है ऐसे हालात में किसका दिमाग दुरूस रह सकता है चारों तरफ खून की नदियां बेह रही है ये कहकर वो उठी बालकनी में खड़ी हो गई और नीचे बाजार में देखने लगी उसे बिजली के खंबे के पास चार आदमी खड़े दिखाई दिया जिनके पास बंदूके थी उसने खान साब अच्छन खान को बुलाया और ये आदमी दिखाए ऐसा लगता था कि वही सिपाई ही है जिनको भेजने का वादा सेट कर गया था खान साब अच्छन खाने उन आदमीयों को अपनी चुन्धी निगाओं से बगवर देखा नहीं ये सिपाई नहीं सिपाईयों की तो वर्दी होती है मुझे तो कुंडे मालूम होते हैं नसीम मखतर का कलेजा धग से रह गया कुंडे अल्ला बेटर जानता है कुछ कहा नहीं जा सकता लो ये तुम्हारे कोठे की तरफ आ रहे है देखो नसीम तुम किसी बहारे से उपर कोठे पर चली जाओ मैं तुम्हारे पीछे आता हूँ मुझे दाल में काला नजर आता है नसीम अक्तर चुपके से बाहर निकली और अपनी मां की नजर बचा कर ऊपर की मनजल पर चली गई थोड़ी दिर का खान साब अच्छन खाँ अपनी चुंदी आंके जबकाता आया और जल्दी से दर्वादा बंद करके कुंदी चड़ा दी नसीम अक्तर जिसका दिल जैसे डूब रहा था ने खान साब से पूछा क्या बात ले वही जो मैंने समझा था तुम्हारे मुतालिक पूछ रहे हैं कहते थे सेट गोबिन प्रकाश ने कार भेजी है और बुलाया है तुम्हारी माँ बहुत खुछ कुई बड़ी महरबानी है उनकी बैद देखती हूं कहां है शायद उखल खाने में हो इतनी दिल में तयार हो जाओं उन कुंडू में उसे एक ने कहा तुम्हें क्या सेट शेयद लगा के चाटेंगे बैठी रो जहां बैठी हो खबरदाज तुम यहां से हिली हम खुद तुम्हारी बैटी को ढून निका लेके मैंने जब यह बाते सुनी और उन कुंडू के बिगड़े वे तेवर देखे तो खिसकता खिसकता यहां पहुंच गया नसीम अक्तर हवास बाखता थी अब क्या किया जाए खान ने अपना सर खुजड़ाया जवाब दिया दिखो मैं कोई तरकीब सोचता हूँ बस यहां से निकल भागना चाहिए और माँ उसके मुतालिक मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ उसको अल्ला के हवाले करके खुद तो बहार निकलना चाहिए उपर चार पाई पर दो चादरें पड़ी हुई थी खार सहाब नहीं को गांट देकर रस्सा बनाया और मजबूती से कुंडे के साथ बांग कर दूसरी तफ लटका दिया दीचे लॉंडरी की छट थी वहां तक अगर वो पहुँच जाए तो आगे रास्ता साथ था लॉंडरी की छट की सीड़ी यहां बूसरी तरफ थी उसके जरीय से वह तवेले में पहुँच जाते और वहां साइस जो मुसल्मान था तांगा लेते और सीधा इस्टेशन का रुख करते रसी वक्तर में बड़ी बहादरी दिखाई आरा महराम से नीचे उतरकर लॉंडरी की छर्ट तक पहुँच गई खान सहाब अच्छन खाभी भाहिफाद तमाम उतर आये अब वो तवेले में थे साइस इस्तिफास से तांगे में घोड़ा जो उतरा था दोनों उसमें बैठे और स्टेशन का रुख किया मगर रास्ते में उनको मिल्ट्री का ट्रेक मिल गया है उसमें मुसल्ला फौजी मुसल्मान थे जो हिंदूं के खतरनाक महलों से मुसल्मानों को निकाल निकाल कर महफूज मकामों बोर पहुँचा रहे थे जो पाकिस्तान जाना चाहते थे उनको स्पेशल ट्रेडों में जगा दिलवा देते हैं ताहंगे से उतर कर नसीम अख्तरोस का उस्ताद ट्रक में बैठे और चंद मिन्टों में स्टेशन पर पहुँच गे थे स्पेशल ट्रेन इत्फाक से त्यार की उसमें उनको अच्छी जगा मिल गई और वो बखैरियत लाहूर पहुच गए यहां वो करीब करीब एक महीने तक वॉल्टन कैप में रहे नहायत कसपुर्सी की हालत में उसके बाद वो शहर जले आए नसीम अक्तर के पास काफी जेवर था जो उसने उस रात को पहना हुआ था जब सेट गोबिन प्रकाश का मुझरा सुनने आ रहा था यह उसने उतार का खान साब अच्छन खाके हवाले कर दिया था उन जेवरों में से कुछ बेज़ कर उन्होंने होटल पे रहना शुरू कर दिया लेकिन मकान की तलाश जारी रही आखिर दिकत तमाम हीरामंडी में एक मकान मिल गया तो अच्छा खासा था अब खान साब अच्छन खान नसीम अक्तर से कहा गद्य और चानिया वगएरा खरीद लें तो तुम बिसमिल्ला करके मुझे रश्डू कर तो नसीम ने का नहीं खासा मेरा जी उगता गया है बड़ तो इस मकान में भी रहना पसंद नहीं करती किसी शरीफ महले में कोई छोटा सा मकान तलाश कीजिए ताके मैं वहाँ उड़ जाओ मैं या खामोज जिन्दगी बसर करना चाहती हूँ मान साहब को यह सुनकर बड़ी हैरत कुई क्या हो गया है तुम्हें बस जी उचाट हो गया है मैं जिन्दगी से किनारा कशी थियार करना चाहती हूँ और दौा कीजिए खुदा मुझे साबित कदब रखे और यह कहते हैं वे नसीमतर की आँखों में हस हुआ गये खान साहब ने उसको बहुत तरगीब दी पर वो टस से मसना हुई उसने एक दिन अपने उस्ताद से साफ कह दिया कि वो शादी कर लेना चाहती है अगर किसी ने उसको कुबूर ना किया तो वो कोहारी रहेगी खान साहब बहुत हैरान थे कि नसीम में तब्दीली कैसे आई फसादात तो उसका बायस नहीं हो सकते क्या वज़ा थी कि वो पेशा तरग करने पर तुली हुई थी और शादी करके शरीफ़ाना जिन्दगी बसर करना चाहती थी जब उसे समझा समझा कर ठक गया है तो उसे एक महले में जहां शुर्फ़ा रहते थे एक छोटा सा मकान ले दिया और खुद हीरा मंडी की एक महलदार तबायफ को तालीम देने लगा नसीम दे थोड़े से बरतन खरीजे एक चार पाई और बिस्तर वगेरा भी एक छोटा लड़का नौकर रख लिया और शुकून की जिद्धी बसर करने लगे पांचों नमाजे वब पढ़ती रोजवे आयत उसे सारे के सारे ही रखे एक दिन वो उस सुधार में नहा रही थी कि सब कुछ भूल कर अपनी सुरीली आवाज में गाने लगी उसकी हाँ एक औरत का आना जाना था नसीब अक्तर को मालूम नहीं था यह औरत शरीफों के महले की बहुत बड़ी फापा कुटनी है शरीफों के महले में कई घर तामत तबाह कर चुकी है कई लड़कियों के इसमत पौने पौने दामा भी इकवा चुकी है कई नौजवानों को गलत रास्टे पर लगा कर अपना उल्लू सीधा करती रही है जब उस औरत ने जिसका नाम जनते था नसीम की सूरिली और मंची हुई आवास सुनी तो उसको मान ये ख्याल आया कि लड़की जिसका आगा आया ना पीछा बड़े मारके की तवायब बन सकती है चुनांचे उसने उस पर डोले डालने शुरू करती है उसको उसने कई साथ जाग दिखाए मंगर वो उसके काबू मिनाई एक रूस ना उसको गले से लगा लिया और चटचट बलाएं लेना शुरू कर दी जीदी रो बेटा मैं तो तुम्हारा इम्तिहान ले रही थी तुम्हें इसमें सोला आने पूरा पूरी उत्री हो नसीम अक्तर उसके फरेब में आ गई उस एक दिन उसको यहां तक बता जिया क्यों शादी करना चाहती है क्योंकि कि यतीम कुवारी लड़की का अकेले रहना खत्रे से खाली नहीं होता जन्ते को मौका हाथाया उसने नसीम से कहा बेटा यह क्या मुश्किल है मैंने यहां कई शादियां कराई है सब की सब कामियाब रही है अल्ला ने चाहा तो तुम्हारी हजब मंचा मियाँ मिल जाएगा जो तुम्हारे पाउं दो दो कर पियेगा जन्ते कही फर्जी रिष्टे लाई अगर उसने उनकी कोई जारा तारीफ ना की आखिर में वो एक रिष्टा लाई जो उसके कहने के मताबिक फरिष्टा सीरत तो सायब जाहिदात था उमर कभी जादा नहीं था नसीम अक्तर मांगे तारीख मुकर्र की गई और उसकी शादी अंजाम पाई नसीम अक्तर बहुत खुश्टी कि उसका मियाँ बहुत अच्छा है उसकी हर असाईश का ख्याल रखता है लेकिन एक दिए उसके होश औ हवाज गुमों गए जब उसको दूसरे कमरों से औरतों की आवाज़ा सुनाई दी दराज में से जहांक कर उसने देखा उसका शहर बूड़ी तवाइफों से उसके मुटालिक बातें कर रहे जनतें भी पात बैची है सब मिलकर उसका सौधा ताय कर रहे थे उसकी समझ में ना आया क्या करें और क्या ना करें बहुत देर रोती और सोच्टी रही आखर उठी अपनी पेशवास निकाल कर पहनी और बाहर निकल कर सीधी अपने उस्ताद अच्छंखां के पास पहुंची और मुझरे के साथ पेशा भी शुरू कर दिया एक अजीब किस्म के इंतकामी जजबे के साथ तो खेलने लगी तो यह थी आज की कहानी अंजाम बखैर कल फेराऊंगा एक और कहानी सुनाऊंगा तब तक के लिए इजादत दीचिए आदाब नमस्ते प्रूंगा